आशा करता हूं आप बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Sunil, star IQ YouTube channel में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। पूरे अक्टूबर महीने के नेशनल और इंटरनेशनल Current Affairs इस वीडियो के अंदर हम लोग जानेंगे। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो होगा प्यारे बच्चों ये। इस वीडियो के अंदर हम लोग कुल 100 प्रश्न जो हैं वो पढ़ेंगे। 100 क्वेश्चन ऐसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, ये फिल्टर किए हुए क्वेश्चन है, तो इन क्वेश्चन को आपको जानना अति जरूरी है। आप इस वीडियो को जरूर शेयर कर दीजिएगा। आने वाले पेपर जो एसएससी के पेपर होंगे, दिल्ली पुलिस का एग्जाम होगा आपका, बैंक का एग्जाम होगा या सीईटी का एग्जाम अगर होता है, तो इन सभी एग्जाम के अंदर, रेलवे एग्जाम के अंदर आपको इस सेशन से बहुत ज़्यादा मदद भी मिलेगी। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे star IQ YouTube channel के अलावा star IQ PDF Telegram channel को नहीं ज्वाइन किया तो कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का PDF file अवेलेबल रहता है। अगर आप फेसबुक चलाते हैं तो मेरा फेसबुक पेज है star IQ education. YouTube के अलावा star IQ education Facebook page पे भी मेरी वीडियो अवेलेबल रहती है, तो आप प्लीज़ उसे भी ज्वाइन कर लीजिएगा। आगे बढ़ता हूं और आज का पहला क्वेश्चन हमें पढ़ना होगा क्या कि विदेश मामलों की संसदीय समिति का सदस्य हाल ही में किसे चुना गया है। विदेश मामलों की संसदीय समिति का सदस्य हरसिमरत कौर बादल को चुना गया है। ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। आप एक काम करिएगा, आप मुझे लास्ट में अपना स्कोर जरूर बताइएगा कि 100 में से आपके कितने नंबर आए हैं। अगर आप हर रोज Current Affairs पढ़ते हैं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ये बात जरूर बताइए, मुझे बड़ा अच्छा लगेगा और आपको भी अच्छा लगेगा कि हाँ आ, मैं ईमानदारी से पढ़ रहा हूँ। ईमानदारी से बताइएगा, कहीं ऐसा नहीं कि आप फेंक दें कि सर मेरे बानवे नंबर है, मेरे निन्यानवे नंबर है, ठीक है। मतलब आप ईमानदारी से बताइए, जितने भी नंबर होंगे आपके, इससे आपका ही बूस्टअप होगा, आपका ही लेवल बूस्टअप होगा इससे, मेरा तो इसमें कोई वो नहीं होने वाला। चलिए हरसिमरत कौर बादल के बारे में जानें तो ये बड़ी ही ज़्यादा चर्चा में चल रही है आजकल न्यूज़ में, क्योंकि इन्होंने केंद्रीय मंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया केंद्र सरकार के जो तीन कृषि संबंधी बिल पास किए गए हैं उस वजह से। इनकी अकाली दल पार्टी है और अकाली दल पार्टी ने भाजपा पार्टी से 22 साल पुराना रिश्ता भी तोड़ दिया। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि कुवैत के किस शीर्ष राजनयिक और शासक का हाल ही में अमेरिका के एक अस्पताल में निधन हो गया। तो अमेरिका के एक अस्पताल में निधन हुआ, इनका नाम है शेख सबा अल अहमद, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस सॉरी ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है, शेख सबा अल अहमद, ठीक है। जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है शेख सबा अल अहमद। इनका अभी रिसेंटली इक्यानवे वर्ष की उम्र में जो है वो निधन हुआ है। इनका जन्म हुआ था 16 जून उन्नीस सौ उनतीस को इनका जन्म हुआ था। अब इस दुनिया में नहीं रहे। उन्नीस के अंदर जो है इन्हें देश में विदेश मंत्री बनाया गया। ऐसा माना जाता है कि कुवैत की विदेश नीति के वास्तुकार के रूप में शेख सबा को ही जो है वो जाना जाता है। चलिए जिक्र करते हैं कुवैत का। तो मैप में देखिएगा कुवैत एक साइड इसके इराक लगता है, एक साइड यहाँ पे ईरान लगता है, एक साइड सऊदी अरेबिया लगता है और यहाँ पे इनके बीच में बसा हुआ ये देश है कुवैत, जिसकी कैपिटल है कुवैत सिटी। डायलिंग कोड है प्लस नाइन सिक्स फाइव, करेंसी है कुवैती दिनार। हालांकि इसका रेट बहुत ज़्यादा है, इंडिया की करेंसी के मुकाबले 200 प्लस ही रेट रहता है इसका जनरली। पॉपुलेशन कितना है 41.4 लाख। आगे जाता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि 1 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 1 अक्टूबर को प्यारे बच्चों दुनिया भर में इंटरनेशनल सीनियर सिटीजन डे यानी कि अंतर्राष्ट्रीय वरिष्ठ नागरिक दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। एक रिसर्च ये कहती है कि लगभग 700 मिलियन लोग 60 वर्ष की आयु से ज्यादा है, ठीक है, और दुनिया की आबादी का तकरीबन 20% यानी कि कहिएगा आप लोग 2 बिलियन हो गया, 2 बिलियन से भी ज्यादा कहिएगा, 2050 तक 60 या उससे अधिक का हो जाएगा। और जितने भी आपके डेवलप्ड कंट्री है वहाँ पे तो वृद्ध लोगों की संख्या और ज़्यादा है। अगर मैं आपको बताऊं तो इंडिया के मुकाबले जैसे अमेरिका हुआ, इटली हुआ, यूरोप के रशिया वगैरह कई देश ऐसे हैं और भी बहुत देश ऐसे हैं जो डेवलप्ड कंट्रियों में इनका नाम आता है, वो सभी के सभी देशों में वृद्धों की संख्या ज़्यादा है कि बजाय इंडिया के, ठीक है। तो खैर इस बात को आप याद रखिएगा। और 4 दिसंबर 1990 को ना संयुक्त राष्ट्र महासभा में 1 अक्टूबर को अंतर्राष्ट्रीय वृद्ध जन दिवस के रूप में मनाने के लिए प्रस्ताव पारित किया गया था, ठीक है। और उसके बाद में जो है उन्नीस सौ इक्यानवे से जो है इसे आगे धीरे धीरे मनाने लग गए हैं, फाइनली 1 अक्टूबर से हर साल। आगे बढ़ते हैं तो अगला क्वेश्चन है हमारा कि आसाम की किस पहली और एकमात्र महिला मुख्यमंत्री का हाल ही में निधन हो गया? तो ये क्वेश्चन तो आप समझ ही सकते हैं कि कितना हद तक इंपॉर्टेंट होगा। आसाम की पहली थी और एक ही मात्र महिला मुख्यमंत्री जिनका निधन हो गया, इनका नाम था सैयदा अनवरा तैमूर, यानी कि सी ऑप्शन बिल्कुल ठीक रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है। तिरासी वर्ष की उम्र में जो है इनका निधन हुआ है। 6 दिसंबर 1980 से लेके 30 जून 1981 तक आसाम की ये मुख्यमंत्री रही थी, ठीक है। 1980 से लेके और 1981 तक एक साल का कार्यकाल था इनका तकरीबन। वह राज्य की एकमात्र मुस्लिम महिला मुख्यमंत्री भी थी, तो उनके कई सारे टैग मिल सकते हैं। इसके अलावा उन्नीस सौ तिरासी से उन्नीस सौ पिचासी तक आसाम के लोक निर्माण विभाग की पीडब्ल्यूडी मंत्री भी यही रही थी। तो काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ऑस्ट्रेलिया में इनका निधन हुआ है रिसेंटली दिल का दौरा पड़ने की वजह से। आसाम की बात अगर आप करते हैं तो वर्तमान में आसाम के मुख्यमंत्री का नाम क्या है?
सर्वानंद सोनोवाल है। असम की राजधानी क्या है? असम की राजधानी है दिसपुर, ये भी बात आप याद कर लीजिएगा। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में किस दुपहिया वाहन कंपनी ने बी एस धनोवा को स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है? Which two wheeler company has recently appointed B S Dhanoa as independent director? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा हीरो मोटोकॉर्प, यानी कि ए ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। देश की सबसे बड़ी दुपहिया वाहन निर्माता कंपनी हीरो कंपनी, ठीक है, इसने अभी रिसेंटली जो है air chief marshal B S Dhanoa, हालांकि रिटायर्ड है, अभी नहीं है ये, ठीक है, और इनको जो है तत्काल प्रभाव से स्वतंत्र निदेशक नियुक्त किया है। धनोवा 1 जनवरी 2017 से 30 सितंबर 2019 तक भारतीय वायुसेना के प्रमुख के रूप में इन्होंने काम किया था। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है, हाल ही में वैभव शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किसने किया है? तो हाल ही में वैभव शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है नरेंद्र मोदी ने अक्टूबर महीने के अंदर। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक, जिसको हमने वैभव का नाम दिया है, वैश्विक भारतीय वैज्ञानिक समिट जिसको वैभव कहा गया है, इसका उद्घाटन किया है। 2 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक ये शिखर सम्मेलन का आयोजन किया गया और ये एकमात्र ऐसा सम्मेलन था जिसका उद्देश्य था कि भारतीय के, भारत के जितने भी रिसर्चर हैं, यानी कि जितने भी शोधकर्ता हैं और जितने भी शिक्षाविद हैं, उन सभी को एक साथ लाना, ठीक है, मतलब जितने भी क्वालिटी वाले पीपल्स हैं जो कि नई नई रिसर्च करते हैं, दार्शनिक हैं, उन सभी को एक प्लेटफॉर्म पे लेके आना, ताकि एक दोनों को मिला के और एक और बेटर इंडिया को जो है वो अग्रसर हो सके, या यूं कहिएगा अच्छे तरीके से मूवमेंट में ला सके इंडिया को। हाल ही में अलेक्जेंडर डी क्रूक किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं? अलेक्जेंडर डी क्रूक जो है वो बेल्जियम के प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किए गए हैं। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है बेल्जियम के नए प्रधानमंत्री अलेक्जेंडर डी क्रूक। अब बात हो रही है बेल्जियम की, तो आप कैपिटल बेल्जियम की देखिएगा क्या है, ब्रुसेल्स है। करेंसी क्या है बेल्जियम की, यूरो है, ठीक है। तो ये बातें आपको याद रखनी है। आगे जाते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस राज्य के रोहतांग में विश्व की सबसे लंबी हाईवे सुरंग का उद्घाटन किया है? तो दुनिया की सबसे लंबी हाईवे सुरंग का उद्घाटन किया है, किस राज्य में किया है भाई? ये हिमाचल प्रदेश में किया है। तो सी ऑप्शन जो होगा इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, हिमाचल प्रदेश। तो रोहतांग में जो है इस सुरंग का उद्घाटन हुआ है, ठीक है, ये बात आप जरूर याद रखिएगा। इसका नाम रखा है अटल टनल, ठीक है।
और हिमालय के पीर पंजाल पर्वत श्रृंखला के बीच में अत्याधुनिक तरीके से इसे बनाई गई है, ठीक है। तकरीबन 3000 मीटर की ऊंचाई पे जो है इस टनल को बनाया गया है और ये जो है घोड़े की नाल की आकार की है, दो लेन वाली है, आठ मीटर चौड़ी सड़क है इस पे। इसकी ऊंचाई जो है पाँच दशमलव पाँच दो पाँच मीटर है और इस पे तकरीबन तैंतीस सौ करोड़ रुपए की कीमत का जो है खर्चा आया है टोटल इसको बनाने में। आगे बढ़ते हैं तो 4 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 4 अक्टूबर को दुनिया भर में मनाया जाता है विश्व पशु दिवस के रूप में सेलिब्रेट करते हैं। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक है। अंतरराष्ट्रीय या इंटरनेशनल एनिमल डे इसे हम लोग कहते हैं, वर्ल्ड एनिमल डे। इस दिवस का मनाने का उद्देश्य क्या है सर जी? इसका उद्देश्य है प्यारे बच्चों कि जानवरों की स्थिति में सुधार लाना और उन्हें थोड़ा और बेहतर बनाना। माना जाता है कि विश्व पशु दिवस को पहली बार एक जर्मन लेखक हेनरिक जिमर्मन के द्वारा मनाया गया था। चार अक्टूबर को अंतरिक्ष सप्ताह भी मनाया जाता है, इंटरनेशनल विश्व अंतरिक्ष सप्ताह के रूप में जो है इसे सेलिब्रेट किया जाता है। रिलायंस लाइफ साइंस ने ऐसी आरटीपीसीआर किट विकसित की है जो कि करीब कितने घंटों में कोविड नाइन्टीन की जांच का परिणाम दे देती है। आपको बता देता हूं कि आरटीपीसीआर जो है वो सबसे सटीक तरीका है वर्तमान में कोरोना के चेक करने के लिए। रियल टाइम पॉलीमरेज़ चेन रिएक्शन इसका फुल फॉर्म है। इसमें क्या होता है कि गले से या मुंह से जो है सलाइवा वगैरह लिया जाता है, ठीक है। अब कोविड नाइन्टीन की जांच जो है होती तो है लेकिन टाइम लग जाता है, तो आरटीपीसीआर रिलायंस लाइफ ने एक ऐसी किट तैयार की है जो दो घंटे के अंदर ही रिजल्ट दे देगी, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। तो ये काफी हद तक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी बनता है। आगे जाते हैं हम लोग तो विश्व अंतरिक्ष सप्ताह 2020 का जो है वो थीम क्या है? अभी मैंने आपको बताया कि वर्ल्ड स्पेस वीक जो है वो 4 अक्टूबर से जो है वो स्टार्ट होता है, 4 अक्टूबर को सेलिब्रेट करते हैं हम लोग। इसका थीम आपको याद रखना है सैटेलाइट्स इंप्रूव लाइफ, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। उपग्रह जीवन को बेहतर बनाते हैं इस बार का थीम है, तो ये भी एक छोटा सा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट होगा। शेख सबा अहमद अल सबा का निधन हुआ है, ये किस देश के अमीर थे? खैर ये रिपीट हो गया ये वाला क्वेश्चन, ठीक है। अभी मैंने आपको बताया कि कुवैत के थे ये, ठीक है। बी हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने वनडे क्रिकेट में लगातार बीसवीं जीत है वो दर्ज की है? तो कौन से देश की महिला क्रिकेट टीम ने लगातार बीसवीं जीत दर्ज की है? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा ऑस्ट्रेलिया, यानी कि सी ऑप्शन जो है वो बिल्कुल ठीक रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। और ऑस्ट्रेलिया महिला टीम सीरीज का अगला मैच जीतकर रिकी पॉन्टिंग के लगातार 21 जीत के रिकॉर्ड की बराबरी कर सकती है अगर अगला मैच जीत जाती है तो, ठीक है।
जिक्र ऑस्ट्रेलिया का है यहाँ पे, तो ऑस्ट्रेलिया को मैप में देखिएगा, ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल कैनबरा है, ऑस्ट्रेलिया का डायलिंग कोड प्लस सिक्स वन है, ऑस्ट्रेलिया की पॉपुलेशन 2.5 करोड़ है, ऑस्ट्रेलिया की करेंसी ऑस्ट्रेलियन डॉलर है। आगे जाते हैं तो किस राज्य ने पथश्री अभियान चलाया? कौन सा ऐसा राज्य है जिसने पथश्री अभियान चलाया? तो इस राज्य का नाम है पश्चिम बंगाल, यानी कि वेस्ट बंगाल। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। ये एक सड़क मरम्मत की योजना है जो कि राज्य भर में 12,000 किलोमीटर वाली सड़कों के जो है उनका मरम्मत करेगी, या यूं कहिएगा रीकारपेटिंग करने का काम करेगी। बात कर रहा हूं मैं पश्चिम बंगाल का, तो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी है। पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता है। कोलकाता किस नदी के किनारे है? कोलकाता है हुगली नदी के किनारे। पश्चिम बंगाल के राज्यपाल का नाम जगदीप धनखड़ है। पश्चिम बंगाल में भारत में जूट सबसे ज्यादा होता है। जूट को हम लोग गोल्डन फाइबर या कह सकते हैं हिंदी में सुनहरा रेशा के नाम से पुकारा करते हैं। दूसरी बात जो है कि पश्चिम बंगाल में एक बारिश होती है प्री मॉनसून, जिसको हम लोग ना काल बैसाखी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है, काल बैसाखी के नाम से इसे पुकारा जाता है। तो इतनी बातें आपको याद रखनी है। सुंदरवन डेल्टा भी कहाँ पे है? पश्चिम बंगाल के अंदर ही स्थित है। भारतीय तटरक्षक पोत कर्नालकता बरुआ की तैनाती कहाँ पे की गई है? तो कर्ण कलकत्ता बरुआ जो है इसकी तैनाती की गई है कोलकाता के अंदर ही, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और इंडियन कोस्ट गार्ड के द्वारा ये बनाया गया है। तो इतना ही आपको याद रखना है इस क्वेश्चन से। पांच अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाते हैं भाई? तो पांच अक्टूबर को एक तो मेरा बनाया जाता है बर्थडे मनाया जाता है, ठीक है, मेरा बर्थडे, हैप्पी बर्थडे मेरे को दोबारा बोल दो भाई आप लोग, ठीक है। और एक पांच अक्टूबर को मनाया जाता है विश्व शिक्षक दिवस मनाया जाता है, वर्ल्ड टीचर डे भी मनाया जाता है पांच अक्टूबर को। तो ये बात भी आप याद कर सकते हैं। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि क्या कि आईएसीसी ने ग्लोबल लीडरशिप अवार्ड्स के तहत किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है? तो आईएसीसी यानी कि Indo American chamber of commerce, इसका फुल फॉर्म है Indo American chambers of commerce ने अभी हाल ही में रतन टाटा को जो है लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड से सम्मानित किया है। ये बात आप याद रखिएगा। अच्छा, इन्हें क्यों मिला है? क्योंकि इन्होंने लीडरशिप अवार्ड के रूप में, या यूं कहिएगा भारत में रोजगार प्रदान करने वाली कंपनी यही है। बहुत लंबे टाइम से एक बिजनेस को सक्सेस जो है इन्होंने किया, लंबे टाइम से बिजनेस को लगातार चलाया और बहुत सारे भारतीयों को रोजगार भी दिया।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि केंद्र सरकार ने हाल ही में एसबीआई का चेयरमैन किसे नियुक्त किया है? One of the most most important question है। केंद्र सरकार ने एसबीआई का चेयरमैन दिनेश कुमार खारा को नियुक्त किया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। एसबीआई बैंक जो है दिनेश कुमार खारा आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं और एसबीआई का हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में है। एसबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1 जुलाई 1955 को हुई थी। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन तो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। 2020 के भौतिकी यानी कि फिजिक्स के नोबेल पुरस्कार में से जो है कौन-कौन से वैज्ञानिक है जिनको दिया गया है फिजिक्स का नोबेल प्राइज 2020 का? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है रोजर पेनरोस, राइनहार्ड गेंजेल और आंद्रे गेज। इन तीनों को मिला है फिजिक्स का नोबेल प्राइज। आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे ये, ठीक है। इस साल का 2020 का नोबेल प्राइज इन्हीं को मिला है। किस लिए मिला है? इनको मिला है ब्लैक होल की स्टडी के लिए, ठीक है। ब्लैक होल की स्टडी के लिए, ब्लैक होल की खोज के लिए, डिस्कवरी के लिए इन तीनों को मिला है ये फिजिक्स का नोबेल प्राइज। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि किस राज्य सरकार ने ग्रामीण इलाकों के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की घोषणा की है? तो ग्रामीण इलाके के लिए डिजिटल सेवा सेतु की कार्यक्रम की घोषणा की है गुजरात राज्य ने। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। गुजरात सरकार ने ऐसा किया है कि जितने भी ग्राम पंचायत है उन सभी में इंटरनेट सुविधा मिल जाए, इसलिए भारत नेट परियोजना के तहत जो है बीएसएनएल का इंटरनेट लगवाने का कार्यक्रम शुरू किया है। 100 एमबीपीएस वाला इंटरनेट के लिए ऑप्टिकल फाइबर बिछाई जा रही है गुजरात राज्य के गाँव के अंदर। गुजरात का जिक्र कर रहे हैं हम लोग तो गुजरात को मैप में देखिएगा। कैपिटल गांधीनगर है, मुख्यमंत्री का नाम विजय भाई रूपाणी है। गुजरात में केवड़िया आपका जो एक जगह है जहां पे अभी रिसेंटली प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने क्या किया है कि सी प्लेन का उद्घाटन किया है। अगर आपको डेली Current Affairs पढ़ने की आदत है तो आपको इसका आंसर भी पता ही होगा खैर। और यहाँ पे सरदार वल्लभ भाई पटेल जूलॉजिकल पार्क का भी उद्घाटन किया है। दूसरी बात, गुजरात के राज्यपाल का नाम क्या है? आचार्य देवव्रत है। गुजरात की जो सीमा है वो समुद्र तट से सबसे ज्यादा लगती है, ठीक है। तो ये आप मैप में देख ही पा रहे होंगे, यहाँ पे अरब सागर है, ठीक है, ये अरब सागर है और अरब सागर से सीमा लगती है गुजरात की। गुजरात के अंदर कांडला बंदरगाह है जिसका नाम बदलकर दीनदयाल बंदरगाह कर दिया गया है, ठीक है। भारतीय खेल प्राधिकरण ने सभी खेल प्रशिक्षकों से एक वर्ष में कितने बार फिटनेस टेस्ट करवाने को कहा है? जितने भी स्पोर्ट्स कोचेस होते हैं, कोच जो होते हैं, उनको जो है साल के अंदर दो बार कहा है कि वो अपना फिटनेस चेकअप जरूर करवाएं। जरूरी भी है ये, ठीक है। ये स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया ने कहा है, जिसको हम लोग एसएआई के रूप में पुकारते हैं, ठीक है।
और इसका एक नया सिंबल भी जारी किया गया है। देखो, स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया जो है इसकी स्थापना 1982 के अंदर हुई है, इसका हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और इसका रिसेंटली एक नया सिंबल ये वाला जारी किया गया है, ठीक है, जहां पे ये जो है ये ओलंपिक में उड़ान के प्रतिनिधित्व करते हैं कि ओलंपिक के अंदर एक धावक के रूप में या ओलंपिक के अंदर जीत का एक लक्ष्य रखा है इस बार इंडिया ने। यहाँ पे इंडिया का एक यूं कहिएगा आप लोग फ्लैग भी दिखाया गया है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि विश्व कपास दिवस कब मनाया जाता है? तो वर्ल्ड कॉटन डे जो है वो हर साल 7 अक्टूबर को सेलिब्रेट किया जाता है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। ये इसी बार यूं कहिएगा आप लोग दो दूसरा दिवस है, पहली बार 2019 में मनाया गया था इसे और अब 2020 के अंदर जो है दूसरी बार मनाया जा रहा है ये, ठीक है। इसे कौन मना रहा है? इसे विश्व खाद्य संगठन, संयुक्त राष्ट्र व्यापार और विकास सम्मेलन, ये आपस में और संयुक्त राष्ट्र, ये सभी संस्थाएं आपस में मिलकर इस दिवस को मनाते हैं। क्यों? क्योंकि इस दिवस का मनाने का उद्देश्य है कि अर्थव्यवस्थाओं के सामने आने वाली चुनौतियों को उजागर करना, कपास की अर्थव्यवस्थाओं में आने वाली चुनौतियां हैं उनको उजागर करना। कपास बहुत इंपॉर्टेंट है आने वाले टाइम के लिए भी, हमारे लिए अब भी, क्योंकि फैब्रिक सारा का सारा यहीं से ही तो निकल के आता है। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन है हमारा कि केंद्र सरकार ने हाल ही में किसे आरबीआई का डिप्टी गवर्नर नियुक्त किया है? तो आरबीआई का deputy governor M Rajeshwar Rao, D option सही है, आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे ये एम राजेश्वर राव। दाढ़ी का कट बड़ा अच्छा लगा मुझे, बाकी छोड़ो सारी बातें, ठीक है। एम राजेश्वर राव को आरबीआई के अभी हाल ही में डिप्टी गवर्नर नियुक्त किए गए हैं। एम राजेश्वर राव उन्नीस सौ चौरासी में रिजर्व बैंक से जुड़े थे, ठीक है। और रिजर्व बैंक की अगर मैं बात करता हूं तो आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? 1935 को हुई थी। आरबीआई का राष्ट्रीयकरण उन्नीस सौ उनचास को हुआ है। आरबीआई के 25वें गवर्नर का नाम शक्तिकांत दास है और आरबीआई का हेडक्वार्टर मुंबई के अंदर है। केंद्र सरकार ने जे वेंकट रमू को कितने साल के लिए इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के प्रबंध निदेशक एमडी और मुख्य कार्यकारी अधिकारी सीईओ के रूप में नियुक्त किया है? ये क्वेश्चन भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो जे वेंकट रमू का कार्यकाल जो है वो 3 साल के रूप में उन्हें जो है नियुक्त किया है। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे, यही है जे वेंकट रमू। इनको इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के प्रबंध निदेशक यानी कि एमडी और सीईओ नियुक्त किया गया है। अब इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के इन्हें नियुक्त क्यों किया गया है? क्योंकि इनका बैंकिंग सेवाओं के अंदर 22 सालों का एक्सपीरियंस है। डिजिटल फाइनेंस यूं कहिएगा स्कीम के अंदर जो है इन्होंने बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से काम भी किया है, ठीक है। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 2018 में Indian post payment bank launch किया था। इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक को बैंकिंग अधिनियम 1949 की धारा 22 का पहले पार्ट के तहत जो है इसे भारतीय बैंकिंग कंपनी के रूप में शामिल किया गया, ठीक है। इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? न्यू दिल्ली के अंदर इसका हेडक्वार्टर है।
जीनोम एडिटिंग, देखो जीनोम एडिटिंग एक बहुत ही खास पद्धति है। इसमें क्या होता है कि जैसे मान लेते हैं जो हमारे जीन होते हैं, डीएनए के अंदर जो जीन होते हैं, अब जीन के अंदर कोई प्रॉब्लम होती है, जैसे कहते हैं ना कि खानदान में ही प्रॉब्लम है, कोई बीमारी होती है, वो क्या होता है कि पीढ़ी दर पीढ़ी ट्रांसफर होती रहती है। अब उसको हमेशा के लिए मिटाने के लिए जीन में एडिट किया जा सकता है, हमारा फेस भी चेंज किया जा सकता है, हमें सुंदर भी बनाया जा सकता है, और ज़्यादा सुंदर बनाया जा सकता है। हमारे अंदर कोई प्रॉब्लम है, कोई पीढ़ी के अंदर मान लेते हैं कोई बीमारी चली आ रही है, उसको हमेशा के लिए ख़त्म करना है, तो इसके लिए दो महिला वैज्ञानिकों ने ऐसा किया। इनको केमिस्ट्री का नोबेल प्राइज दिया गया है इस साल का। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। सबसे अच्छी बात तो ये दोनों महिलाएं हैं, ठीक है, महिलाओं ने ऐसा कारनामा किया। तो इन दोनों महिला, इन दोनों महिलाओं का नाम क्या है? एक तो है जेनिफर डोडना और एक है इमैनुअल कारपेंटियर। तो आप दोनों के नाम जरूर याद रखिएगा। और जेनिफर ए डोडना का जन्म तो 1964 में वॉशिंगटन में हुआ था और, और कारपेंटियर का जन्म 1968 में फ्रांस में हुआ था। तो ये दोनों ही बहुत ही कैस्पर सी नाइन या कैस सी नाइन जेनेटिक सीजर की खोज इन्होंने की है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये हमारे लिए। सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला निम्न में से कौन बन गई है? ये क्वेश्चन हरियाणा Current Affairs के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है और नेशनल के लिए तो इंपॉर्टेंट है ही है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है मिंटी अग्रवाल। अच्छा, मिंटी अग्रवाल जो है ना, इनको ये अवार्ड क्यों मिला है? क्योंकि इन्होंने अभिनंदन की मदद की थी। आप सभी को शायद याद होगा कि जब बालाकोट एयर स्ट्राइक हुई थी उस टाइम पे जो है इन्होंने अभिनंदन की मदद की थी नियंत्रक के रूप में, कंट्रोलर के रूप में। इसी वजह से एयरफोर्स डे के ऊपर युद्ध सेवा पदक से इन्हें सम्मानित किया गया है। बहुत बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, जरूर याद रखिएगा इन्हें। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि विश्व डाक दिवस यानी कि वर्ल्ड पोस्ट डे कब मनाते हैं? तो विश्व डाक दिवस हर साल मनाया जाता है 9 अक्टूबर को। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। विश्व डाक दिवस का उद्देश्य है कि ग्राहकों के बीच डाक विभाग के उत्पाद के बारे में जानकारी देना। डाक दिवस का इतिहास 1840 से शुरू होता है। ब्रिटेन में सर रो-, रोलैंड हिल है, उन्होंने इस व्यवस्था को शुरू किया था जिसमें पत्र तैयार किए जाते थे। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और यह भी नियम बनाया गया था कि स्थानीय सेवा के लिए एक विशेष वजन के तय पे ही पैसा लगेगा। भाई ऐसा नहीं है कि हर एक के लिए बराबर होगा, जितना भी आप पोस्ट भेजते हैं उसका भी वजन तय किया जाता है, उस वजन के हिसाब से ही जो है वो पैसा लगता है। हालांकि अभी आधुनिक ज़माने में ये टेक्निक जो है धीरे-धीरे ख़त्म होती जा रही है, क्योंकि इसका यूं कहिएगा आप लोग सब्स्टिट्यूट ईमेल आ चुका है और बहुत सारी चीज़ें आ चुकी हैं। मतलब हम लोग हार्ड कॉपी पे कम विश्वास कर रहे हैं, सॉफ्ट कॉपी पे ज़्यादा विश्वास कर रहे हैं आज के टाइम पे।
हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किसान रथ मोबाइल एप्लीकेशन को लॉन्च किया है? कि किसान रथ मोबाइल एप्लीकेशन को असम के मुख्यमंत्री ने लॉन्च किया है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। इसमें क्या होता है कि किसान कोई भी अपना उत्पाद बेचना चाहता है, ठीक है, उस फसल का रेट देखना चाहता है, तो इस एप्लीकेशन के माध्यम से वो सब कुछ जानकारी ले सकता है और अपनी उपज कहाँ बेचे तो ज़्यादा ठीक रहेगा, कौन-कौन सी स्कीम आ चुकी है किसानों के लिए, ये सारी जानकारी इस किसान रथ एप्लीकेशन के ऊपर जो है वो उपलब्ध रहेगी। बात असम की है तो असम को तो आप पहले ही जान चुके हैं, राजधानी दिसपुर है, ठीक है, मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल है। नॉर्वे की नोबेल कमेटी की अध्यक्ष बेरिट राइस एंडरसन ने डब्ल्यूएफपी को वर्ष 2020 का कौन सा नोबेल प्राइज दिया है? वर्ल्ड डब्ल्यूएफपी यानी कि वर्ल्ड फूड प्रोग्राम जो है इसको नोबेल शांति पुरस्कार से नवाजा है, ये याद रखिएगा। वर्ल्ड यूं कहिएगा आप लोग नोबेल पीस प्राइज मिला है इनको, काफी इंपॉर्टेंट है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। क्यों मिला है? क्योंकि इन्होंने जो है 1961 से लेके आज तक लगातार दुनिया भर में भूखमरी को कंट्रोल किया है और बहुत सारे लोगों को सहायता प्रदान की है। जैसे कोई क्षेत्र होता है, सुनामी प्रभावित क्षेत्र होता है, या कई बार बॉर्डर कंफ्लिक्ट चल रहे होते हैं, तो वहाँ पे एक सबसे बड़ी समस्या देखने को मिलती है भूखमरी की, तो वहाँ पे खाना पहुँचाती है ये संस्था। हालांकि इस अवार्ड के लिए डोनाल्ड ट्रंप को भी नॉमिनेट किया गया था, न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री जेकिडा आर्डन को भी नॉमिनेट किया गया था, रशिया के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को भी नॉमिनेट किया गया था, लेकिन मिला है वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। तो ये बात आप जरूर याद रखिएगा, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ठीक है, जिसमें 318 नॉमिनेशन आए थे, इसमें से 211 ऐसी शख्सियत और 107 संगठन शामिल थे, लेकिन मिला किसको? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। नॉर्वे की कैपिटल ओस्लो में दिया जाता है ये अवार्ड। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा कि भारत का कौन सा राज्य हाल ही में ग्रामीण, हर ग्रामीण घर में नल कनेक्शन उपलब्ध करवाने वाला देश का पहला हर घर जल राज्य बन गया है? तो ये राज्य बन गया है गोवा। गोवा एक ऐसा राज्य है जहां पे हर घर के अंदर जो है वो नल द्वारा जल के कनेक्शन प्रोवाइड करवा दिए गए हैं और लगभग 2.30 लाख, ठीक, हालांकि छोटा सा राज्य है ये, 2.30 लाख ग्रामीण परिवारों को जो है कवर किया और 100% घरों में जो है नल द्वारा जल पहुंचा दिया गया। जिक्र कर रहे हैं गोवा का, तो गोवा के राज्यपाल हैं भगत सिंह कोश्यारी। हालांकि ये महाराष्ट्र के भी हैं, पर महाराष्ट्र के अलावा गोवा को, गोवा के राज्यपाल के रूप में इन्हें एक्स्ट्रा चार्ज दिया गया है।
गोवा की कैपिटल पणजी है। मुख्यमंत्री का नाम प्रमोद। 11 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो देखिएगा 11 अक्टूबर को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस मनाया जाता है। सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस यानी कि international day of the girl child मनाया जाता है हर साल 11 अक्टूबर को। इस दिवस को मनाने का उद्देश्य है कि बालिकाओं के सामने आने वाली चुनौतियों और उनके अधिकारों के संरक्षण के बारे में जागरूकता पैदा करना। इस दिवस के मनाने की शुरुआत कब से हुई थी जी? साल 2012 से इस दिवस के मनाने की शुरुआत हुई थी। तो इस क्वेश्चन को आपको इतना याद रखना है। यूनाइटेड नेशन द्वारा यानी कि यूएन द्वारा इस दिवस को मनाने की शुरुआत 2012 में की गई थी। आगे बढ़ता हूं तो 10 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाते हैं? तो 10 अक्टूबर को दुनिया भर में विश्व मानसिक स्वास्थ्य दिवस यानी कि world mental health day. A option जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। 10 अक्टूबर को world mental health day celebrate किया जाता है। उन्नीस सौ बानवे में विश्व भर के लोगों के मानसिक स्वास्थ्य देखभाल को वास्तविक रूप देने के लिए इस दिवस की स्थापना की गई थी। तब से लेके हर साल ये मनाया जा रहा है। इसका उद्देश्य इतना ही है कि लोगों के मानसिक स्वास्थ्य के प्रति जागरूक करना और संवेदनशील बनाना लोगों को, इसका सिंपल सा उद्देश्य है। आगे बढ़ते हैं हम लोग तो 19 वर्ष की आयु में पोलैंड की किस खिलाड़ी ने अपना पहला ग्रैंड स्लैम खिताब जीत के इतिहास रचा है? तो इनका नाम है ईगा सिवयोनटेक, ठीक है, यानी कि ए ऑप्शन जो है बिल्कुल ठीक रहेगा। ईगा सिवयोनटेक ने अभी हाल ही में 19 वर्ष की ही है ये, आपको फोटो में दिखाई दे रही होंगी। इन्होंने फाइनल में अमेरिका की सोफिया केनिन को हराया और अपना पहला फ्रेंच ओपन का खिताब जीत के इतिहास रच दिया। उन्नीस सौ बानवे में 18 साल की मोनिका सेलेस ने फ्रेंच ओपन का खिताब जीता था इससे पहले। अब जिक्र हुआ है पोलैंड का, तो पोलैंड को मैप में देखिएगा, इसकी कैपिटल है वर्साव और करेंसी है पोलिश ज़्लोटी और प्रेसिडेंट का नाम क्या है? आंद्रेज डूडा। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा रहेगा कि भारतीय मूल के विख्यात शिक्षाविद श्रीकांत दातार को किस स्कूल का डीन नामित किया गया है? तो श्रीकांत दातार को अभी हाल ही में हार्वर्ड बिजनेस स्कूल का डीन नियुक्त किया गया है, नामित किया गया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। आपको फोटो में दिखाई दे रहे होंगे, यही है भारतीय मूल के श्रीकांत दातार। वह 1 जनवरी 2021 से जो है ये पद को संभालने वाले हैं। वैसे श्रीकांत दातार जो है काफ़ी लंबे समय से इस बिजनेस स्कूल से जुड़े हुए हैं, अपनी ज़िंदगी के 25 साल इस स्कूल को दे चुके हैं ये। अब इन्हें स्कूल का डीन जो है वो बनाया गया है, ठीक है। हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के नाम पर तकरीबन 112 सालों का इतिहास है, ठीक है। और श्रीकांत दातार इसके 11वें डीन होंगे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होगा हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से।
अगला क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार की कैबिनेट ने राजधानी में ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी को मंजूरी दी है? तो ये क्वेश्चन तो आप समझिएगा हमारे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से तो इंपॉर्टेंट है ही है, के साथ में एनवायरनमेंट के लिए भी बहुत अच्छी बात है। अब ट्री का ट्रांसप्लांट भी किया जा सकता है और ऐसी सुविधा जो है वो दिल्ली के अंदर की गई है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। अब तक ये होता था कि मतलब दिल्ली के अंदर या कहीं पे भी मान लेते पर्टिकुलर दिल्ली की बात करें तो पॉलिसी ये थी कि अगर एक पेड़ काटा गया है, क्योंकि रोड वगैरह बनते हैं तो जनरली पेड़ वगैरह काटने पड़ते हैं, तो एक पेड़ काटने के बदले दस पौधे लगाए जाएंगे। लेकिन ये है कि वो पेड़ तो बहुत बड़ा होता है, अगर वो छोटे छोटे पौधे पेड़ बनने में तो कई साल लग जाएंगे। तो अब क्या है कि पौधे तो लगाने हैं ही है, लेकिन के साथ में जो है इस ट्री का ट्रांसप्लांट कर दिया जाएगा इस टाइप से, ठीक है, उसे ऐसे मशीनों से उखाड़ के एक जगह से दूसरी जगह जो है उसे वैज्ञानिक विधि द्वारा लगा दिया जाएगा। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की सरकार ने <clears throat> battery से चलने वाले वाहनों पर रोड टैक्स में छूट देने का फैसला लिया है? तो रोड टैक्स में छूट देने का फैसला लिया है दिल्ली ने ही। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। दिल्ली ने कहा है कि जितने भी इलेक्ट्रिक व्हीकल है इनको रोड टैक्स में छूट दी जाएगी। इसका सीधा सा बेनिफिट क्या होगा? इसका बेनिफिट इतना ही होगा कि एक तो वो प्रदूषण नहीं फैलाते हैं, और ये घोषणा की किसने है? दिल्ली के परिवहन मंत्री कैलाश गहलोत ने जो है ये घोषणा की है। निम्नलिखित में से किस भारतीय समुद्र तट को ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण यानी कि ब्लू फ्लैग सर्टिफिकेशन नहीं मिला है? देखिएगा, पुरी बीच को मिला है, कासरकोड को भी मिला है और शिवराजपुर को भी मिला है, वर्कला को नहीं मिला है। तो डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। देखिएगा भारत में या कहीं पे भी ब्लू फ्लैग प्रमाणीकरण जो है किन को मिलता है, जो कि शैक्षिक या यूं कहिएगा पानी की गुणवत्ता या पर्यावरण के मुद्दों की जागरूकता को बढ़ावा देते हैं, उन्हीं को ही मिलता है ब्लू फ्लैग टैग। और इसका जो हेडक्वार्टर है वो डेनमार्क के कोपेनहेगन के अंदर है, जो समुद्र तट, मैरीना या स्थानीय नौका विहार को ऑपरेट किया करता है, ठीक है। और इस वजह से वर्काला को जो है नहीं मिला है। ये वो इलाके हैं जिन जिनको मिला है, आप इन्हें PDF file में पढ़ सकते हैं। पॉल आर मिलग्रोम और रॉबर्ट बी विल्सन ने किस श्रेणी में नोबेल प्राइज 2020 जीता है? तो इन्होंने जीता है इकोनॉमिक साइंस में, ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इकोनॉमिक्स के अंदर यानी कि इन्हें जो मिला है अर्थशास्त्र का नोबेल प्राइज मिला है। ऑक्शन थ्योरी में सुधार और ऑक्शन का आविष्कार करने की वजह से इन्हें मिला है नोबेल प्राइज 2020। अगला क्वेश्चन है कि विश्व गठिया दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व गठिया दिवस जो है ये मनाया जाता है हर साल 12 अक्टूबर को। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इसका इतना सा ही उद्देश्य होता है कि गठिया के बारे में जागरूकता फैलाना, जोड़ों के दर्द, गठिया का मतलब ही इतना है कि जोड़ों का दर्द होता है और ये एक उम्र के साथ में बहुत ही भयंकर होता जाता है धीरे धीरे।
अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा कि सार्वजनिक शिक्षा में डिजिटल होने के लिए भारत में एक आ, कौन सा राज्य है या केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? मतलब यूं कहिएगा डिजिटल इन पब्लिक एजुकेशन, हर गांव में हर क्षेत्र में डिजिटल एजुकेशन को फैलाने वाला राज्य केरला ही है। केरल भारत का 100% डिजिटलाइजेशन वाला राज्य बन गया है, जिसके हर गांव के अंदर, हाई स्कूल्स के अंदर जो है वो आपके ये कहिएगा डिजिटल स्मार्ट बोर्ड बन चुके हैं। वहाँ पे बैगलेस कंसेप्ट लागू हो चुका है, बच्चे मोबाइल टैब, टैब से या लैपटॉप से पढ़ाई कर रहे हैं, ठीक है। तो ऐसा जो है वो केरला ने किया और केरला के मुख्यमंत्री का नाम पिनराई विजयन है, ये भी बात आप याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन हमारा है कि 14 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? तो 14 अक्टूबर को दुनिया भर में एक दिवस मनाया जाता है, इसका नाम है आपका वर्ल्ड स्टैंडर्ड डे, ठीक है, यानी कि विश्व मानक दिवस के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। अब स्टैंडर्ड डे का मतलब है कि दुनिया भर में बहुत सारे जैसे मानक होते हैं, स्टैंडर्ड्स होते हैं, उन्हीं के लिए जागरूकता पैदा करना ही इस दिवस का सीधा सा उद्देश्य है। भारत की के किस राज्य की बच्ची सानवी एम प्राजित ने एक घंटे में 33 डिशेस बनाने का रिकॉर्ड बनाया है? एक घंटे में 33 डिशेस बनाने का रिकॉर्ड जो है वो बनाया है केरल की बच्ची ने, यानी कि ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। आपको फोटो में ये दिखाई दे रही होगी, ठीक है। आ, सबसे कम उम्र की बच्ची ने एक घंटे के अंदर 33 डिशेस बनाने का रिकॉर्ड बनाया। इसके लिए ही इन्हें एशिया, आ, इनका नाम जो है एशिया बुक के अंदर, इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड्स के अंदर जो है वो नाम दर्ज किया गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरी में 33% महिला आरक्षण को मंजूरी दे दी है? यानी कि सरकारी नौकरी में 33% जो है वो महिलाओं का यूं कहिएगा दबदबा रहेगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर रहेगा पंजाब। पंजाब राज्य में ऐसे आरक्षण को मंजूरी दी गई है। ये काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। पंजाब के मुख्यमंत्री का नाम क्या है? कैप्टन अमरिंदर सिंह है, ये बात भी आप याद रखिएगा। ब्राजील के लिए सबसे ज्यादा गोल करने के लिए आ, के गोल करने के मामले में कौन से खिलाड़ी ने क्रिस्टियानो रोनाल्डो को पीछे छोड़ दिया है? तो इनका नाम है नेमार जूनियर, ठीक है। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। नेमार जूनियर ब्राजील के सबसे ज्यादा गोल करने के मामले में ब्राजील के जो है इन्होंने 103 मैच में चौसठ गोल करके क्रिस्टियानो रोनाल्डो को पीछे छोड़ा है। और अब तक क्रिस्टियानो रोनाल्डो ने अठानवे मैचों में बासठ गोल किए थे। रोनाल्डो ने अपने देश के लिए दो वर्ल्ड कप, दो कोपा अमेरिका और एक जो है वो फेडरेशंस कप जो है वो जीत चुके हैं। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन है कि विश्व छात्र दिवस कब मनाया जाता है? वर्ल्ड स्टूडेंट डे जो है वो कब सेलिब्रेट करते हैं? वो मनाते हैं 15 अक्टूबर को। सी ऑप्शन जो इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है, ये इंग्लिश वाला ट्रांसलेशन इस क्वेश्चन का नहीं है, ठीक है। पंद्रह अक्टूबर को जो है मनाया जाता है, सी ऑप्शन सही है। अच्छा, क्यों मनाते हैं? क्योंकि डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जन्म दिवस के रूप में इसे मनाया जाता है। और 2010 में संयुक्त राष्ट्र ने जो है, संयुक्त राष्ट्र ने डॉक्टर एपीजे सर के 79वें बर्थडे के ऊपर जो है इस विश्व छात्र दिवस यानी कि वर्ल्ड स्टूडेंट डे के रूप में इसे मनाने की घोषणा की थी। और तब से लेके आज तक जो है इसे हर साल मनाया जा रहा है। लगभग 10 साल हो चुके हैं इसे मनाते हुए। अगला क्वेश्चन है कि 15 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाते हैं? अब देखिएगा 15 अक्टूबर को उसके अलावा भी एक दिवस होता है, विश्व ग्रामीण महिला दिवस भी होता है और विश्व छड़ी दिवस भी मनाते हैं। तो सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है। विश्व ग्रामीण महिला दिवस जो है ये 15 अक्टूबर 2008 को पहली बार मनाया गया था। और छड़ी दिवस किस लिए मनाते हैं? जो दृष्टिहीन होते हैं, जिनको दिखाई नहीं देता है, उनके लिए ही जो है ये दिवस मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस राज्य सरकार ने किसानों के उन्नयन के लिए किसान कल्याण कोष बोर्ड स्थापित करने का फैसला किया है? तो किसान कल्याण कोष बोर्ड स्थापित करने का फैसला लिया है केरल राज्य सरकार ने, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। केरल राज्य सरकार ने किसानों के लिए किसान कल्याण बोर्ड, जिसमें क्या होगा, जिसमें केरल कृषक सम्मान निधि बोर्ड होगा। जैसे कोई मत्स्य पालन करता है, कोई मधुमक्खी पालन करता है, कोई नर्सरी प्रबंधन करता है, उन सभी के लिए जो है एक किसान कल्याण कोष बोर्ड का जो है वो एक, एक आपका कहिएगा एक डिपार्टमेंट बनाया गया है। इससे होगा क्या, किसानों को उनकी ज़रूरतों के हिसाब से उन्हें टाइम टू टाइम जानकारी दी जाएगी। जैसे हरियाणा में किसान मित्र एक कंसेप्ट है, वैसे वैसे ही किसान कल्याण के लिए किसान कोष कल्याण बोर्ड है, ठीक है। यहाँ पे कुछ धनराशि वगैरह भी दी जाएगी जब जब जरूरत पड़ेगी किसानों को। आगे जाते हैं तो इनमें से किस देश के राष्ट्रपति सोरोनबॉय जेनके कोव को हाल ही में राजनीतिक अशांति के बीच अपने पद से इस्तीफा देना पड़ा? तो सोरेन बाय जो है ये है किर्गिस्तान के, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है किर्गिस्तान के राष्ट्रपति के पद से इन्होंने इस्तीफा दिया, ठीक है। और फोटो में आपको दिख ही रही होंगे ये। किर्गिस्तान की बात करता हूं तो इसकी कैपिटल बिश्केक है, करेंसी किर्गिस्तानी सोम है, पॉपुलेशन तिरसठ दशमलव दो लाख है, ठीक है। अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? सत्रह अक्टूबर को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय गरीबी उन्मूलन दिवस मनाया जाता है। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। ये इंटरनेशनल डे है पॉवर्टी को एंड करने वाला दिवस है। इसका सीधा सा उद्देश्य इतना ही है कि जितने भी गरीब लोग हैं उनको अपने मानवाधिकारों के बारे में जानकारी देना। इस दिवस की सबसे पहली बार शुरुआत उन्नीस सौ सतासी में की गई थी, ठीक है, लेकिन संयुक्त राष्ट्र ने इसकी शुरुआत 22 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे से की थी, ठीक है। और फाइनली जो है इसको ओवरऑल जो है एक टाइप से गठित किया गया। वैसे इसे सबसे पहले फ्रांस में मनाया गया था उन्नीस सौ सतासी के अंदर, लेकिन उन्नीस सौ बानवे में संयुक्त राष्ट्र ने इसको हर साल मनाने की जो है वो घोषणा कर दी। निम्न में से किस देश के आम चुनाव में प्रधानमंत्री जेसिंडा आर्डन की लेबर पार्टी ने जीत दर्ज की है? तो जेसिंडा आर्डन की लेबर पार्टी ने जीत दर्ज की है। ये न्यूजीलैंड की प्रधानमंत्री बनी है, फिर से बनी है। और ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि न्यूजीलैंड वो पहला देश है जिसने कोविड नाइन्टीन अपने आप को कोविड नाइन्टीन से फ्री घोषित किया था, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट बात रहेगी। और जिक्र न्यूजीलैंड का हुआ है तो यहाँ की प्राइम मिनिस्टर तो जेसिंडा आर्डन है ही। कैपिटल का नाम भी आप याद रखिएगा वेलिंगटन है। कॉन्टिनेंट कौन सा है? ओशनिया है, ये भी याद रखिएगा। निम्न में से कौन सा देश फेस स्कैन करने वाला दुनिया का पहला देश बन गया है? जैसे हम लोग फिंगरप्रिंट से स्कैनिंग करते हैं वैसे के वैसे फेस स्कैन करने वाला दुनिया का पहला देश बना है सिंगापुर। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इस टाइप से ही फेस आइडेंटिफाई, वैसे ये कोई नई बात नहीं है, सिंगापुर के अंदर जो है जैसे लोकल सेवाएं हैं या बैंकिंग सेवा है वहाँ पे फेस स्कैन करके चीज़ें हो रही है, लेकिन अब वहाँ पे जो है हर यूँ कहिएगा क्षेत्र के अंदर फेस स्कैन करके ही आईडी को लॉक अनलॉक किया जाएगा। तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट कंसेप्ट बन गया है, ठीक है। तो इतनी बात आपको याद रखनी है। और बात अगर मैं सिंगापुर की कर रहा हूं तो सिंगापुर की करेंसी सिंगापुरी डॉलर है और कैपिटल तो सिंगापुर सिटी है ही यहाँ की। आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या है कि केंद्र सरकार ने केंद्रीय गृह सचिव अजय भल्ला का कार्यकाल कब तक के लिए बढ़ा दिया? अजय भल्ला का कार्यकाल 22 अगस्त 2021 तक के लिए बढ़ा दिया, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है अजय भल्ला। 30 नवंबर को ये रिटायर होने वाले थे और उन्नीस सौ चौरासी बैच के असम मेघालय कैडर के आईएएस अधिकारी हैं अजय भल्ला। पिछले 22 अगस्त को राजीव गौबा के स्थान पे इन्हें गृह सचिव बनाया गया था, ठीक है। और राजीव गौबा जो है वो इस समय कैबिनेट सचिव है। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स रिपोर्ट 2020 में किस देश को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, इसको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की कैटेगरी में डाल दिए ना आप लोग। और 2020 में ग्लोबल हंगर इंडेक्स में दो पहला स्थान प्राप्त हुआ है बेलारूस को। लेकिन इसमें ज्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे इंडिया की नंबरिंग क्या है, भारत की नंबरिंग है इसमें चौरानवे। तो ये बात आप जरूर याद रख लीजिएगा इस क्वेश्चन के अंदर। अच्छा, बात कर रहा हूं मैं आ, किसकी, आ, बेलारूस की। तो बेलारूस को मैप में देखिएगा, इसकी कैपिटल क्या है, मिन्स्क कैपिटल है। प्रेसिडेंट का नाम क्या है, अलेक्जेंडर है। करेंसी क्या है, करेंसी है इसकी रूबल है, ठीक है, बेलारूसियन रूबल है। आप ये रशिया की भी करेंसी रूबल है, लेकिन वो रशियन रूबल है, ठीक है।
आगे जाते हैं तो 20 अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाया जाता है? 20 अक्टूबर को दुनिया भर में दिवस मनाते हैं एक जिसका नाम है विश्व ऑस्टियोपोरोसिस डे, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। हड्डियों का उपचार की जागरूकता के लिए, या यूं कहिएगा हड्डियों का जो दर्द होता है या मांसपेशियों का जो दर्द होता है उससे सुरक्षित रखने के लिए, लोगों को जागरूक करने के लिए हर साल 20 अक्टूबर को यह डे मनाया जाता है। हाल ही में कौन सा खिलाड़ी आईपीएल में 200 मैच खेलने वाला पहला क्रिकेटर बन गया है? आईपीएल में 200 मैच खेलने वाला पहला क्रिकेटर बना है महेंद्र सिंह धोनी, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक है। आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स की टीम की तरफ से खेलते हैं और इनकी कप्तानी के दम पर तीन बार चैंपियंस रह चुकी है और आठ बार फाइनल तक पहुंच चुकी है ये टीम, ये बात भी आप याद रखिएगा। आगे जाते हैं तो विश्व सांख्यिकी दिवस यानी कि वर्ल्ड स्टैटिस्टिक्स डे जो है ये कब मनाते हैं? तो विश्व सांख्यिकी दिवस हर साल 20 अक्टूबर को ही सेलिब्रेट किया जाता है। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है। इस बार का थीम क्या था? Connecting the world with data we can trust, connecting the world, connecting the world with data we can trust, ये इस बार का थीम था इस दिवस का, ठीक है भाई। आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने राष्ट्र के खाद्य और कृषि संगठन, ठीक है, यानी कि FAO food and agriculture organisation की पिचहत्तरवीं वर्षगांठ के मौके पर कितने रुपए का स्मृति सिक्का जो है वो जारी किया है? तो इसके ऊपर जो है पिचहत्तर रुपए का ही सिक्का जारी किया है। बी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, ठीक है, पिचहत्तर रुपए का ही सिक्का, स्मृति सिक्का। इसका मतलब ये होता है कि इसको आम पब्लिक के रूप में जो है वो नहीं, मतलब मिले, हमें नहीं मिलेगा, केवल ये यादगार का एक टाइप का सिक्का है जो केवल याद में ही रहेगा। और फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन जो है इसका हेडक्वार्टर रोम इटली के अंदर है। इसकी स्थापना 16 अक्टूबर 1945 को हुई थी, ठीक है, ये बात आप याद रख लीजिएगा। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि हाल ही में किसे 2020 world wildlife photographer of the year पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? ये क्वेश्चन भी मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, याद रखिएगा। और इनका नाम आपको याद रखना है ऐश्वर्या श्रीधर, ए ऑप्शन सही है। ये जो फोटो आपको दिख रही है ना, ठीक है, रात की फोटो, लेकिन जुगनियों जुगनू जुगनू होते हैं ना, आपको जानते हो ना जुगनू, उन जुगनू की वजह से जो है ये पूरा पूरा ऐसा लग रहा है जैसे यहाँ पे लाइट है कि एक यूं कहिएगा आकाश गंगा जैसा बन रहा है ये, ठीक है। और इसी फोटो की वजह से इन्हें मिला है wildlife photographer of the year 2020 का अवार्ड, ऐश्वर्या श्रीधर। जरूर याद रखिएगा आप लोग, लाइट ऑफ पैशन इसका टाइटल है इस फोटो का, ठीक है भाई। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा हाल ही में किस पाकिस्तानी तेज गेंदबाज ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है? तो पाकिस्तानी तेज गेंदबाज ने क्रिकेट के सभी प्रारूपों से संन्यास लेने की घोषणा की है। इनका नाम है उमर गुल। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है उमर गुल, ठीक है। और इन्होंने जो है अपने क्रिकेट के सभी प्रारूप से संन्यास लेने की घोषणा कर दी है। उमर गुल ने 2003 में वनडे क्रिकेट से सबसे पहले अपने करियर की शुरुआत की थी, ठीक है। और इसके बाद में जो है धीरे धीरे दक्षिण अफ्रीका के खिलाफ 2013 में इन्होंने जो है अपना टेस्ट मैच खेला था। इन्होंने अब तक सैंतालीस टेस्ट मैचों में चौंतीस दशमलव जीरो छः की औसत से एक सौ तिरसठ विकेट लिए हैं, ठीक है। 130 वनडे में 179 विकेट लिए हैं और 60 टी ट्वेंटी में पिचासी विकेट लिए हैं इन्होंने। दिल्ली एवं जिला क्रिकेट संघ का निर्विरोध अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो डिस्ट्रिक्ट क्रिकेट एसोसिएशन जो है इसके निर्विरोध अध्यक्ष चुने गए हैं, जिनका नाम है रोहन जेटली। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, रोहन जेटली को चुना गया है। इससे पहले अरुण जेटली थे, अब इनको चुना गया है, निर्विरोध चुना गया है। दिल्ली एंड डिस्ट्रिक्ट जो है क्रिकेट एसोसिएशन है, इसके प्रेसिडेंट रजत शर्मा थे पहले, लेकिन उनकी जगह उन्होंने जो है इस्तीफा दे दिया, तो उनकी जगह चुना गया है रोहन जेटली को। इसकी स्थापना अठारह सौ तिरासी को हुई थी। इसके सेक्रेटरी का नाम विनोद है और इसका एब्रीवेशन तो डीडीसीए है ही, तो आपको याद रखना ही है ये। तो आगे जाते हैं हम लोग, तो वर्ल्ड बैंक ने हाल ही में गरीब देशों को कोरोना वायरस से निपटने हेतु कितने रुपए देने की घोषणा की है? तो वर्ल्ड बैंक ने कोरोना वायरस से निपटने के लिए 25 बिलियन डॉलर देने की घोषणा की है, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाए गए सभी लेक्चर्स का PDF file चाहिए तो आप Telegram channel star I Q PDF को जरूर ज्वाइन करना। एशिया पावर इंडेक्स 2020 में किस देश को 100 में से उनतालीस दशमलव सात अंक के साथ चौथे स्थान पर रखा गया है? तो एशिया पावर इंडेक्स 2020 में कौन सा देश ऐसा है जिसको चौथे स्थान पर रखा है? ये देश हमारा ही है, भारत को ही रखा गया है चौथे स्थान पे। अच्छा, चौथे स्थान पे तो भारत को रखा गया है, लेकिन इसके अंदर पहले नंबर पे कौन होगा? ठीक है, तो इसमें जो पहले नंबर पे नंबर वन है वो अमेरिका ही है, नंबर दो पे जो है वो चाइना है, नंबर तीन पे जापान है और हमारा चौथे नंबर पे इंडिया आया ही आया है। ठीक है, आगे जाते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा है कि भारत के निम्न में से किस राज्य में सी प्लेन परियोजना स्थापित की जाएगी? तो ये की जाएगी क्या कर ही दी गई है गुजरात के अंदर। ठीक है, तो सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, सी प्लेन परियोजना।
आगे जाते हैं, अगला क्वेश्चन है कि श्री नितिन गडकरी ने हाल ही में किस राज्य में भारत के पहले मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रखी है? तो मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क की आधारशिला रखी है, किस राज्य के अंदर रखी है? ये राज्य का नाम है आसाम, यानी कि सी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क जो है इसकी तकरीबन कीमत कितनी आएगी, मतलब टोटल कितने रुपए में ये बनेगा? छह सौ तिरानवे दशमलव नौ सात करोड़ या यूं कहिएगा छह सौ चौरानवे करोड़ रुपए की लागत से बनेगा ये, ठीक है। इससे होगा क्या, इससे लोग जो है डायरेक्ट अपनी हवाई यात्रा कर सकेंगे, रेल यात्रा कर सकेंगे, जल मार्ग की कनेक्टिविटी मिलेगी। इसी वजह से इसको मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहा गया है। असम के बारे में तो पहले ही जान चुके हैं हम लोग। और अगला क्वेश्चन हमारा है कि निम्न में से कौन सा राज्य कृषि कानून को लागू न करने वाला या कृषि कानूनों को खारिज करने वाला पहला राज्य बन गया है? इस राज्य का नाम है पंजाब। सी ऑप्शन सही रहेगा इस क्वेश्चन का हमारा। पंजाब राज्य ने कृषि कानूनों को जो है वो खारिज कर दिया और ये भी कहा है कि अगर कोई व्यापारी एमएसपी से कम भाव पे जो है खरीदारी करता है तो उसको तीन साल की कैद का भी प्रावधान रखा गया है। आगे बढ़ते हैं तो सीबीएसई की ओर से आयोजित होने वाला सीटेट जो होता है उसकी वैधता सात साल से बढ़ा के कितने साल कर दी है? तो सी टेट जो है, सी टेट अब आजीवन के लिए वैलिड होगा, यानी कि पूरी जिंदगी वैलिड रहेगा, ठीक है। ये सीबीएसई ने किया तो सीबीएसई का हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली दिल्ली के अंदर है। इसकी स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई थी और चेयरपर्सन का नाम मनोज आहूजा है। एफिलिएशन कितने स्कूलों को है? इक्कीस हजार चार सौ निन्यानवे स्कूलों को इसकी एफिलिएशन है। हाल ही में किस राज्य सरकार ने बेहतरीन शिक्षण माहौल सुनिश्चित करने हेतु अस्सी हजार सरकारी स्कूलों में स्मार्ट ब्लैक बोर्ड योजना को लागू कर दिया? तो अस्सी हजार सरकारी स्कूलों के अंदर जो है तमिलनाडु ने स्मार्ट ब्लैक बोर्ड या यूं कहिएगा डिजिटल बोर्ड को लागू कर दिया, ठीक है। ये कुछ इस टाइप के होते हैं डिजिटल बोर्ड, जहां पे एक टाइप से कंप्यूटर की तरह ही कनेक्ट हो जाता है और यहाँ पे ग्राफिक्स के माध्यम से भी बच्चों को पढ़ाया जा सकता है। तमिलनाडु की कैपिटल चेन्नई है, मुख्यमंत्री का नाम इड्डापड्डी के पलानीस्वामी है। एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने किस खिलाड़ी को जो है एलजी सिग्नेचर का ग्लोबल एम्बेसडर बनाया है? तो एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने, इनका नाम है लुइस हैमिल्टन, बहुत ही फेमस है, फॉर्मूला वन जो कार रेसिंग के ड्राइवर है ये, और लुइस हैमिल्टन को बनाया है एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने। किस लिए बनाया है एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स ने इनको ब्रांड एम्बेसडर? ताकि ये जो है एलजी इलेक्ट्रॉनिक्स सिग्नेचर ब्रांड के जो है प्रचार प्रसार में मदद कर सके। हाल ही में पार्ले एग्रो कंपनी ने किस अभिनेत्री को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? तो पार्ले एग्रो कंपनी ने अभिनेत्री का नाम है प्रियंका चोपड़ा, प्रियंका चोपड़ा को अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। इनको तो मैं पिंकी चोपड़ा भी कह सकता हूं क्योंकि ये तो मेरी फेवरेट अभिनेत्री है। अच्छा, पार्ले एग्रो कंपनी जो है ये क्या बनाती है? जैसे एपी फिज आती है, फ्रूटी आती है, उसी कंपनी के ही ये सारे प्रोडक्ट है। इस कंपनी का हेडक्वार्टर मुंबई में है और इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ चौरासी में। इसके सीईओ का नाम एस चौहान है। आगे जाता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा, भारतीय वायुसेना की किस पहली महिला अधिकारी विंग कमांडर जो कि रिटायर हो चुकी, हालांकि उनका हाल ही में निधन हो गया है, तो इनका नाम है विजय लक्ष्मी रमनन, ठीक है, यानी कि डी ऑप्शन सही है। ये भारतीय वायुसेना की पहली महिला विंग कमांडर थी जो कि आपको फोटो में दिखाई दे रही है। इनका जन्म 1924 में हुआ था। ये अभी जो इनका देहांत हुआ है छियानवे साल की उम्र में इनका देहांत हुआ है, ठीक है। उन्नीस सौ बहत्तर में विंग कमांडर की रैंक इनको मिली थी, ठीक है, और 1955 में आर्मी मेडिकल कोर में ये शामिल हुई थी। 1979 में रिटायर हो गई थी। इसके अलावा ये ऑल इंडिया रेडियो के कई सारे कार्यक्रम में इन्होंने हिस्सा लिया था। कर्नाटक संगीत की शिक्षा भी इन्होंने ली हुई थी। आगे जाते हैं तो केंद्र सरकार ने पहली बार आ, किस राज्य क्षेत्र में पंचायती राज अधिनियम को अपनाने की मंजूरी दे दी है? तो पंचायती राज अधिनियम को अपनाने की मंजूरी दे दी है जम्मू और कश्मीर ने, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। पंचायती राज अधिनियम 1989 को लागू करने की मंजूरी दे दी है जम्मू कश्मीर ने, और जम्मू कश्मीर ने विधायकों की गैर मौजूदगी में स्थानीय निकायों को मजबूत बनाने के लिए पंचायती राज कानून में संशोधन किया है रिसेंटली। जम्मू कश्मीर में सबसे ज्यादा केसर होती है भारत में। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने चंद्रमा पर पहली बार सेलुलर नेटवर्क बनाने के लिए किस दूरसंचार कंपनी का चयन किया है? तो इस दूरसंचार कंपनी का नाम है नोकिया, यानी कि डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। नोकिया ने ऐसा किया है क्या कि फिनलैंड की कंपनी है नोकिया, और इसने कहा है कि नासा जो है नासा के साथ मिलकर चांद के ऊपर मानव बस्तियां बसाने का प्रयास होगा, और इसी वजह से यहाँ पे जो है वो नेटवर्क्स लगाए जाएंगे। 2022 तक जो है ये नेटवर्क्स लगाने का काम पूरा कर दिया जाएगा। अब जिक्र कर रहा हूं मैं नासा का, तो इसका हेडक्वार्टर वॉशिंगटन डीसी अमेरिका में है, और नासा की स्थापना कब हुई थी? एक अक्टूबर उन्नीस सौ अट्ठावन को। और जिक्र नोकिया का भी अगर मैं करता हूं तो नोकिया के सीईओ का नाम पेका लुंडमार्क है, और नोकिया जो है इस कंपनी की स्थापना अठारह सौ पैंसठ को हुई थी। मेघालय के मुख्यमंत्री का नाम बताइए जिन्होंने हाल ही में माइक्रो ऑटोमेटेड टेलर मशीन यानी कि एम ए टी एम जो है वो लॉन्च किया है। बेसिकली एम ए टी एम जो है वो छोटा सा ए टी एम होता है, मूवेबल या मोबाइल ए टी एम होता है कुछ इस प्रकार का, ठीक है, जिसका यूज जो है वो छोटे स्थानों में, छोटे संस्थानों में या किसी छोटे शोरूम में किया जा सकता है। और ये मेघालय के मुख्यमंत्री कोनराड संगमा ने किया है इसका उद्घाटन या इसको लॉन्च किया है। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है कोनराड संगमा। अब जिक्र कर रहा हूं मेघालय का, तो मेघालय की कैपिटल शिलोंग है। मेघालय के गवर्नर का नाम सत्यपाल मलिक है, ठीक है।
आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि एफएटीएफ ने हाल ही में किस देश को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है? ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा है पाकिस्तान को। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। अच्छा, ग्रे लिस्ट में बरकरार रखने का मतलब है कि पाकिस्तान ने अपने देश के अंदर आतंकी गतिविधियों को कम नहीं किया है, इसी वजह से ही इसको 23 अक्टूबर 2020 की लिस्ट में कहा गया है कि पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में बरकरार रखा जाएगा। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है। पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान है। एशिया में प्रभाव रखने वाले 10 सबसे शक्तिशाली देशों में किस देश को चौथा स्थान मिला है? तो 10 सबसे शक्तिशाली देशों के अंदर जो है चौथा स्थान मिला है भारत को। वैसे देखिएगा दुनिया में सबसे शक्तिशाली देशों में अमेरिका का जो स्थान है वो नंबर वन पे ही है, लेकिन भारत का स्थान एशिया प्रशांत क्षेत्र में चौथा स्थान है, ये बात आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि गुजराती फिल्मों के किस प्रसिद्ध संगीतकार एवं पूर्व भाजपा सांसद का तिरासी साल की उम्र में निधन हो गया? इनका नाम है महेश कुमार कनोडिया। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है महेश कुमार कनोडिया। 25 अक्टूबर 2020 को गांधीनगर में इनका निधन हो गया है, ठीक है। महेश कनोडिया उत्तरी गुजरात के पाटन से तीन बार भाजपा के विधायक थे। कनोडिया की खास बात यह थी कि वह बत्तीस गायकों की आवाज में गाना भी गा सकते थे, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने नो मास्क नो सर्विस नीति को लागू किया है? नो मास्क नो सर्विस नीति को लागू करने वाले देश का नाम है बांग्लादेश। बी ऑप्शन सही है, यानी कि अपने जितने भी प्राइवेट संस्थान है, सरकारी संस्थान है, कार्यालय है, वहां पे बिना मास्क के जो है वो एंट्री नहीं होगी, इसी वजह से इसको नो मास्क नो सर्विस की नीति बोला है। बात बांग्लादेश की हुई है तो बांग्लादेश की राजधानी क्या है? ढाका बांग्लादेश की राजधानी है। बांग्लादेश की करेंसी क्या है? टका बांग्लादेश की करेंसी है। शेख हसीना जो है वो यहाँ की प्रधानमंत्री है, ये बात भी आप याद रखिएगा। विश्व पोलियो दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो विश्व पोलियो दिवस हर साल मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। इस दिन यूएन डे भी सेलिब्रेट किया जाता है, यूनाइटेड नेशन का डे भी है, इसी दिन पोलियो दिवस भी मनाया जाता है। इस बार का थीम था a win against polio is a win for global health. दोबारा बताता हूं, a win against polio is a win for global health. आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन है कि हाल ही में किस देश ने डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के नाम पर एक चौराहे का नाम रखा है? तो डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन के नाम पर एक चौराहे का नाम रखा है, इस देश का नाम है पोलैंड। ए ऑप्शन जो इस क्वेश्चन का आंसर है वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन जो है एक प्रसिद्ध कवि और लेखक के रूप में जो है इनको जाना जाता है।
जिक्र पोलैंड का अभी थोड़ी देर पहले ही हम लोगों ने किया था। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सा राज्य प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बना? ये राज्य है यूपी, उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश जो है वो प्रधानमंत्री स्वनिधि योजना को लागू करने वाला भारत का पहला राज्य बन गया है, ठीक है, उत्तर प्रदेश। यहाँ इस योजना के तहत क्या होता है कि स्ट्रीट वेंडर्स वगैरह है, इनको जो है ऋण वगैरह दिया जाता है। उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ है। गवर्नर का नाम आनंदीबेन पटेल है। अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट का जज निम्न में से किसे नियुक्त किया गया है? तो अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट का जज जो है वो नियुक्त किया गया है एमी कोनी बेरेट को। एमी कोनी बेरेट को नियुक्त किया गया है। ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक है, जो आपको फोटो में दिखाई दे रही है, यही है एमी कोनी बेरेट। 27 October 2020 को एमी कोनी बेरेट को अमेरिकी सुप्रीम कोर्ट की न्यायाधीश के रूप में शपथ ली है। आजीवन रहते हैं जज, ये बात याद रखिएगा, जब तक अभी इनकी जिंदगी है तब तक ये यहाँ की जज रहेंगी, ठीक है, कोई उम्र लिमिट नहीं होती इनकी। नीदरलैंड्स के कैंसर इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने इंसान के शरीर के किस भाग के पीछे का एक नया अंग खोजा है? तो इस आ, कौन सा अंग है? जैसे नाक के पीछे का एक नया अंग खोजा है, ठीक है, नीदरलैंड के कैंसर इंस्टीट्यूट के वैज्ञानिकों ने, और इसका नाम रखा है सलाइवरी ग्लैंड, ठीक है, और इस अंग से कैंसर के इलाज में मदद मिलेगी। जिक्र नीदरलैंड का हुआ है तो नीदरलैंड की कैपिटल एम्स्टर्डम है, करेंसी यूरो है यहाँ के। अगला क्वेश्चन हमारा है कि लुइस एर्स जो है, Luis Arce has been appointed as the president of which country? Luis Arce जो है वो किस देश के नए राष्ट्रपति बने हैं? तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है बोलीविया के नए राष्ट्रपति बने हैं। पहला ऑप्शन सही है जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है लुइस एर्स। बोलीविया की कैपिटल क्या है? ला पेज है, और इसका डायलिंग कोड है plus nine five one, currency boliviano है, कॉन्टिनेंट कौन सा है? South America. अगला क्वेश्चन हमारा है कि उस भारतीय मूल के व्यक्ति का नाम बताइए जिसे सेशेल्स का राष्ट्रपति चुना गया। तो सेशेल्स का राष्ट्रपति चुना गया है वेवल राम कलावन को। बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा, और जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं यही है राम कलावन। सेशेल्स जो है ये अफ्रीका महाद्वीप के अंदर पड़ने वाला एक देश है, इसकी कैपिटल विक्टोरिया है, ये बात आप याद रखना, और इसकी करेंसी सेशेल्सियन रुपीज है। अगला क्वेश्चन है कि ब्रिटेन की किंगस्टन यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिकों ने नवजातों में अंधेपन की समस्या को दूर करने के लिए किस चीज की खोज की है? तो नवजात यानी कि छोटे बच्चों में आंखों का अंधापन होता है, उसको दूर करने के लिए आई ड्रॉप की खोज की है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा।
आगे बढ़ते हैं तो इनमें से किस अंतरिक्ष एजेंसी ने हाल ही में चंद्रमा की सतह पर सूरज की किरण पड़ने वाले इलाके में पानी की खोज की है? तो अमेरिका की एजेंसी तो आप सभी को पता है ही, नासा। नासा ने ऐसा की खोज की है जहां पे चंद्रमा की सतह पे सूरज की किरणें पड़ती है वहां वहां पे पानी की खोज की है। और बात यह है कि पानी की खोज की है मतलब क्या है कि यहाँ पे जीवन संभव हो सकता है, आसानी से जीवन जो है जिया जा सकता है। नासा के बारे में तो हमने पहले ही पढ़ लिया है। निम्न में से किस अकादमी ने वैज्ञानिक डॉक्टर सतीश मिश्रा को डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड 2020 से सम्मानित करने की घोषणा की है? तो इस अकादमी का नाम क्या है? इस अकादमी का नाम है आय, राष्ट्रीय आयुर्विज्ञान अकादमी, यानी कि इसको इंग्लिश में कहेंगे national academy of medical science. इन्होंने डॉक्टर तुलसीदास चुग को 2020 का अवार्ड देने की घोषणा की है। डॉक्टर तुलसीदास चुग अवार्ड दिया है आ, किस वैज्ञानिक को? डॉक्टर सतीश को। ठीक है, तो इतनी बात आपको याद रखनी है इस क्वेश्चन के लिए। क्यों मिलेगा? क्योंकि मलेरिया परजीवी की जटिल प्रक्रिया को समझाने का इन्होंने प्रयास किया है। आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं, यही है डॉक्टर सतीश। आदित्यपुरी की जगह पे शशिधर जगदीशन ने हाल ही में किस बैंक के मैनेजिंग डायरेक्टर का पदभार संभाला? ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन का सही आंसर है HDFC bank. HDFC यानी कि housing development finance corporation, HDFC bank के मैनेजिंग डायरेक्टर का पदभार संभाला है शशिधर जगदीशन ने, जो आपको फोटो में दिखाई दे रहे हैं। HDFC bank जो है इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरानवे को हुई थी और इसका हेडक्वार्टर कहां पे है? मुंबई में। नाइट ऑफ द रेस्टलेस इस किताब के लेखक कौन है? तो नाइट ऑफ द रेस्टलेस है, इस किताब के लेखक है सर्वप्रीत सिंह। ऐसे छोटे छोटे क्वेश्चन जो आपको जरूर याद रखने होते हैं, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वाले होते हैं ये। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? अगला क्वेश्चन है कि किस राज्य सरकार ने बिना परमिट के राज्यों में शराब ले जाने पर प्रतिबंध कर दिया? बिना परमिट के शराब ले जाने पर प्रतिबंध कर दिया है आंध्र प्रदेश ने। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। अगला क्वेश्चन है सात नवंबर को इसरो द्वारा किस ग्रह का, किस उपग्रह का प्रक्षेपण किया जाएगा? तो सात नवंबर को किया जाएगा इसरो द्वारा EOS one का, ठीक है, यानी कि बी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा बिल्कुल ठीक रहेगा। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने धरनी पोर्टल लॉन्च किया है? धरनी पोर्टल लॉन्च किया है तेलंगाना ने। डी ऑप्शन सही है इसका। इस पोर्टल का उद्देश्य है कि जितना भी रजिस्ट्रेशन प्रक्रिया है उसमें जितनी भी कमियां हैं उनको दूर किया जा सके। जमीन और संपत्ति का रजिस्ट्रेशन जो है इस धरनी पोर्टल के माध्यम से किया जा सकेगा। तेलंगाना की राजधानी हैदराबाद है, राज्यपाल सौंदरराजन है, मुख्यमंत्री का नाम के चंद्रशेखर राव है।
निम्नलिखित में से हाल ही में कौन पीपल्स अलायंस के अध्यक्ष बने हैं? तो पीपल्स अलायंस के अध्यक्ष बने हैं फारूक अब्दुल्ला, ठीक है। तो ए ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का बिल्कुल ठीक रहेगा। जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री फारूक, पूर्व मुख्यमंत्री महबूबा मुफ्ती के आवास पे जो है पीपल्स अलायंस की बैठक हुई, जिसमें फारूक अब्दुल्ला को पीपल्स अलायंस का अध्यक्ष चुना गया और महबूबा मुफ्ती इसकी उपाध्यक्ष रहेगी। तेईस अक्टूबर को कौन सा दिवस मनाते हैं? तेईस अक्टूबर को वर्ल्ड मोल डे मनाते हैं, विश्व मोल दिवस मनाते हैं, ठीक है। एवोगैड्रो नंबर आप सभी को पता होगा six point zero two two into में क्या होता है ten raise to power twenty three, ठीक है। तो इसे आप याद कर सकते हैं। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन है हमारा कि भाग्य लक्ष्मी योजना किस राज्य में लागू करने की योजना है? तो भाग्य लक्ष्मी योजना कर्नाटक के लिए है, ठीक है। पांचवा ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। कर्नाटक के मुख्यमंत्री बी एस येदियुरप्पा ने भारतीय जीवन बीमा निगम के साथ में सुकन्या समृद्धि खाता योजना के तहत जो है इस योजना को लागू किया है। आगे बढ़ता हूं, अगला क्वेश्चन हमारा है कि लेबनान के प्रधानमंत्री जो है वो किसे बनाया गया है? लेबनान के प्रधानमंत्री साद एल दीन हरीरी को बनाया गया है। सी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। लेबनान की कैपिटल बेरूत है, याद रखिएगा, करेंसी लेबनीज पाउंड है। छब्बीस अक्टूबर को दुनिया भर में कौन सा दिवस मनाते हैं? छब्बीस अक्टूबर को दुनिया भर में इंटरसेक्स जागरूकता दिवस मनाते हैं, इंटरसेक्स अवेयरनेस डे के रूप में सेलिब्रेट किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, पैंतीस वर्ष के अंतराल के बाद में किस देश को आईएलओ के संचालन मंडल की अध्यक्षता मिली है? आईएलओ यानी कि इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन संचालन मंडल की अध्यक्षता मिली है भारत को ही। डी ऑप्शन सही है इस क्वेश्चन का हमारा। आईएलओ का जिक्र हुआ है, इसका हेडक्वार्टर जिनेवा स्विट्जरलैंड में है। गे राइडर इसके अध्यक्ष हैं। इसकी स्थापना उन्नीस सौ उन्नीस को हुई थी, ग्यारह अप्रैल को। अगला क्वेश्चन हमारा क्या रहेगा? इंटरनेशनल हिम तेंदुआ दिवस कब मनाते हैं? इंटरनेशनल हिम तेंदुआ दिवस हर साल मनाया जाता है तेईस अक्टूबर को। डी ऑप्शन जो है इस क्वेश्चन का हमारा वो बिल्कुल ठीक रहेगा। और अगला क्वेश्चन है, उत्तराखंड की पहली रामसर साइट का नाम बताइए जिसे हाल ही में मान्यता मिली है। तो इस साइट का नाम है आसन संरक्षण रिजर्व सेंटर। ए ऑप्शन सही है। बेसिकली रामसर एक आर्द्र भूमि समझौता था जो दो फरवरी उन्नीस सौ इकहत्तर को कैस्पियन सागर के तट पे रामसर शहर में हुआ था, इसलिए इसका नाम आज रामसर शहर ही हो गया, ठीक है। तो चलिए प्यारे बच्चों, इसी के साथ ये लेक्चर समाप्त होता है और ये आपके पूरे अक्टूबर महीने का करंट अफेयर का रिवीजन वीडियो था। उम्मीद है कि आपको चीज़ें समझ में आई है। Thank you so much. वीडियो को शेयर जरूर कर देना भैया।